अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Rukhsar recipes channel. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने मटर ली है 250 ग्राम। 250 ग्राम के करीब मैंने आलू लिए हैं कटे हुए और इनको भिगो कर रख दिया है। तो यहाँ मैंने टमाटर की प्योरी ली है और ये लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और साथ ही प्याज, इन तीनों चीज़ का पेस्ट लिया है। यहाँ ही मैंने सूखे मसाले लिए हैं, one tablespoon salt, half tablespoon ज़ीरा, half tablespoon turmeric powder, one tablespoon लाल मिर्च पाउडर और one and half tablespoon coriander powder. यहाँ हम इसको सरसों के तेल में बनाएँगे। और यहाँ मैंने धनिया चॉप्ड किया हुआ लिया है जो कि लास्ट में डालेंगे।
टोपी पे पहन लो।
और यहाँ हम ये दो हरी मिर्च भी ली हैं जो कि हम इसमें डालेंगे सब्ज़ी में। तो यहाँ हमने हंड्रेड एम एल के करीब तेल लिया है और तेल को पका लेंगे अच्छे से। इसके बाद हम इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे। ज़ीरे को फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। फिर इसके बाद ये हमने पेस्ट जो बनाया है, लहसुन अदरक प्याज का पेस्ट, ये ऐड कर देंगे इसमें। इसको ऐड करने के बाद हम इसमें टोमेटो प्योरी ऐड कर देंगे। मिक्स कर लें। अब हम इसमें ये जितने भी सूखे मसाले लिए हैं ये ऐड कर देंगे और नमक को हम बचा लेंगे, नमक को लास्ट में डालेंगे हम। अब हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे, जब तक ये भून नहीं जाता हम इसमें मटर ऐड नहीं करेंगे। तो इसमें ये कटी हुई हरी मिर्च है ये भी ऐड कर देंगे। तो मसाला हमारा भुन चुका है, अब हम इसमें ये मटर ऐड कर देंगे।
तो बहुत कुछ
देखें इस तरीके से भुनना चाहिए आपका मसाला भी, कच्चेपन पे ना डालें नहीं तो हड़ांद आती है मसाले की। तो मटर भी हमने ऐड कर दिए हैं, मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे।
ओ बट को बोल
और देखिए ये हमारी ग्रेवी कितनी अच्छा रंग आ रहा है इसमें।
बट को
अब ये जो नमक लिया है ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
चल चल स्टार्ट कर दे।
नमक ऐड करने के बाद इसमें हम आलू ऐड कर देंगे। काफ़ी इजी है ये सब्ज़ी, झटपटी बन जाती है कुछ ही मिनटों में। तो ये देखें आलू इस तरीके से कटे होने चाहिए, ना ज़्यादा बड़े हो ना छोटे नहीं, इस साइज़ में हो। आलू डालने के बाद हम सब्ज़ी को चला लेंगे।
सब्ज़ी चलाने के बाद हम इसमें अब पानी ऐड कर देंगे, जितना भी आपको इसकी ग्रेवी रखनी है मतलब शोरबा रखना है जितना भी, उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर दें। तो मैं ज़्यादा ढीली नहीं रखूँगी सब्ज़ी तो उस हिसाब से मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। तो यहाँ देखिए मैंने पानी ऐड कर दिया इसमें टू कप के करीब। अब हम इसको कवर करके लिड से और इसमें जो है दो सीटी लगा लेंगे। दो सीटी लगाने के बाद हम इसको खोलकर चेक करेंगे। तो देखिए हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसमें ऊपर से धनिया डाल देंगे। तो अगर वीडियो पसंद आई हो, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।